हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल दे कीचेन ग्यान में आपका स्वागत है आज मैं आप लोगों को चिकेन पकोड़ा बनाना सिखाऊंगी फ्रेंड्स ये खाने में बहुत टेस्टी होता है तो आए आज का ये रेस्पी हमें स्टार्ट करते हैं चिकेन पकोड़ा के लिए मैंने 200 तरह्मद्लेटे च्छी को अच्छे से छोटे को लिए था यह बोल्लीच चीकन है मासालों में चीरा पॉडर चीकन मसाला लाल्वीच पॉडर औरिया है एक चमचब दो चमच चावल कह यहां पे आठा को ले लिया है उसके बाद मैंने दो चमच यहाँ पेशन लिया है एक चमच मैंने यहाँ पेश्ट ले लिया है और आधा मैंने यहाँ पे नीमू ले लिया है नीमू लेने के बाद मैंने यहाँ पे धन्या लिया है और यह बिल्कुल फ्रेश धन्या है यह आपके पुकोड़े का बहुत टे सबस्क्राइब नब लिए डिया दो मिर्च को डाल दाल सबस्कारी आट दोस्की कर दोस। पर द्टाइब नहीं है डाली आटा, में सबस्कुमने करना झाल भी सब्सक्राइब पेसन डालने के बाद जितने वह दूस सभी मसालो को डाल दिया इसके बाद में यहां पे थोड़ा सा फूद कलर लिया है इससे बहुत खुबसूर्ट दिखेगा आपका पकोडा उसके बाद अधरक लसुनी का जो पेश्ट लिया था यहां पर दो चोटी चमच रिफाइंड और लिया है। रिफाइंड नहीं लेना है तो रिफाइंड और दालने के बाद मैं इसे मिक्स करूंगी। अब मुझे इसमें थोड़ी सी पानी की जरुवत लग रही है। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी को डालूगी। अब देख सकते हैं इसे अपने हाथों की मदद से में मिक्स कर लोगी। इसे डो घंटे केलीए छोड़ना बहुत जरूरी है। आप देख सकते हैं। पाइध जी तो को इसो नान democratic न में सब्सक्राइब हो किया है जो से किसा है oh अब कर अब हमारily शुआ पज्टान्य इस नो किसी कटा दो आप न संतर्म किसी पोलगी आनि अम करें और अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना भी नहीं भूलिएगा आज का ये जो चिकन पॉकॉड़ा रेस्पी है वह बहुत ही तरीके से मैंने बताया है तो आप देख सकते हैं मैंने सभी पॉकॉड़ो को डाल दिया है अब एक साइड से इसे पकने है तो एक एक करके मैं इसे पलट दूंगी ताकि जो मेरा दूसरा साइड है उस साइड से भी पक जाए मेरा चिकन पॉकॉड़ा और मैंने जो फ्लेम अपना रखा है तो यहां भी आप देख सकते हैं मेरा जो पॉकॉड़ा है वह बिल्कुल रेडी है तो यहां पे अच्छ अच्छा रेसिपी है यह बहुत जल्दी बन जाने वाला रेसिपी है तो आप देख सकते हैं आप मेरा पकॉड़ा जो है अब बन के विल्कॉल रेडी हो चुका है और यह बहुत सुंदर दिख रहा है तो आइए में से साब करके दिखाती हूँ आप लोगों को तो थोड़ दालने के बाद थोड़ा समय चाट मसाला भी यहां पर एड करूंगी इससे आपका चिकन पकॉड़ा बहुत टेस्टी लगेगा और आप इसे ट्राइ जरूर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर फिडबेक दे कि यह आपका रेसिपी कैसा बना है तो अगर आपको य अच्छा लगे तो इसे लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ फिडबेक देना बिल्कुल भी ना भूलें तो थेंक यू फो वाचिंग मैं वीडियो